नमस्कार दोस्तों, आज हम इस बढ़िया पाम का एनालिसिस करेंगे। ये पाम को देखें तो एक ऐसी बढ़िया साइन है इस पाम पर जो इनको काफी समृद्ध बना रही है, पर साथ-साथ में एक माइनस पॉइंट भी है। इनकी राहु रेखाएँ भी इतनी स्ट्रांग इनको काटती है कि अच्छा खासा आर्थिक नुकसान ये उठाते जब भी काटेगी, पर कमाई के मामले में ये हमेशा एक के रहेंगे, क्योंकि एक ऐसी साइन इनके हाथ पर है, यानी ह्यूज लेवल की कमाई व्यक्ति करता है, पर रास्ता इनका बार-बार राहु रेखाएँ इनको रोकेगी। इस तरह का पाम है। अब ये पाम का कलर देखें तो ये कंप्लीट रेडिश टाइप का है। अगर यही कलर इनका रियल में रहता है तो व्यक्ति को ना सुनने की आदत नहीं रहती। जब इस तरह का कलर होता है, अगर यही ओरिजिनल इनका कलर होगा तो इनको ना सुनने की आदत होती नहीं, और थोड़ा सा ध्यान व्यक्ति का नशे की ओर भी जाता है, पर शर्त यह है कि यही कलर होना चाहिए। इसमें से अगर थोड़ा सा भी रेडिश ज़्यादा हो गया तो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट नशे की ओर जाता है, बेचैनी फील होती है उस व्यक्ति को। पर सुपर साइन लेकर ये पैदा हुए, ये बात में कोई संदेह नहीं। अब इस पाम को देखें तो ये कंप्लीट रेक्टेंगल पाम है। तो रेक्टेंगल पाम वाला व्यक्ति ज़्यादातर बोलकर अपने जीवन में कार्य करता है या बैठे-बैठे कार्य करता है। दूसरी चीज़ देखें तो इतनी अच्छी साइन जो मैं दिखाऊंगा आगे, यहाँ पर ये दोनों उंगलियां ऊपर की तरफ है। ये एक ऐसा माइनस पॉइंट है जो सुनना इनको हो सकता है अच्छा ना लगे, पर इन्होंने कहा है जो दिखे वो बताइए। ये इस तरह की जब साइन आती है तो व्यक्ति की जो समझ शक्ति होती है, जो समय पर समझना चाहिए, वो इनको आता नहीं है समझ में। यानी अपॉर्चुनिटियों को जो रास्ते में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको ये लोग ग्रैब नहीं कर पाते, या जो निर्णय लेते वो कहीं ना कहीं रॉन्ग होते। यानी समझ शक्ति में इनका अंतर होता है और समय निकलने के बाद इनको समझ में आता है, तब तक चीज़ें काफ़ी बिगड़ चुकी रहती है।
इनकी उंगलियाँ बड़ी है पाम के मुकाबले तो व्यक्ति एनालिटिकल पर्सनालिटी होता है। और ये कलर उतावल भी देता है, यानी उतावल भी होती है मन में कि कब जल्दी से मेरा काम हो। ये जो भाव है, ये भी ये कलर देता है, यानी मन को शांति नहीं देता ये कलर पाम का। उंगलियाँ फ़र्स्ट फैलेंज भी बड़े है तो व्यक्ति एनालिटिक पर्सनालिटी होता है, प्लस माइनस निकालता है अपने लेवल पर। और इनका अंगूठा इतना स्ट्रांग नहीं है, और फ़र्स्ट फैलेंज है बड़ा तो जिद तो होती है व्यक्ति में कार्य के प्रति, पर थोड़ा सा नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता भी है व्यक्ति का। और सेकेंड फैलेंज मांसल कम है, प्लस एवरेज साइज़ से थोड़ा सा छोटा है, तो व्यक्ति जो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ बात समझानी हो, उसमें कहीं ना कहीं कमजोर पड़ता है। प्लस मांसल कम हो तो अपने हितों की रक्षा करने में ये लोग कॉम्प्रोमाइज नेचर वाले होते हैं, यानी सरेंडर हो जाते, ठीक है आपने कहा ऐसा तो ऐसा, आपने जो कहा वो सही, इस तरह का नेचर बनता है व्यक्ति का। ये उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति धार्मिक होता है, और सूर्य की उंगली काफ़ी बड़ी है। अब बिजनेसमैन को ये उंगली बड़ी ही चाहिए, तो व्यक्ति हिम्मती होता है, हिम्मत से निर्णय लेता है और अच्छा खासा सफल बनता है जीवन में। इनकी छोटी उंगली छोटी रह रही है, बहुत ज़्यादा तो नहीं पर फिर भी छोटी रह रही है, तो ये एक माइनस पॉइंट है। व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और ख़ासकर अकाउंट्स, और जो बिजनेस करता है वो व्यक्ति जब ये उंगली छोटी होती है तो अकाउंट्स में उस तरह की एनर्जी नहीं लगा पाता और कहीं ना कहीं वो कमजोरी सिद्ध होती है। कल देख लेंगे, परसों आओ देख लेंगे, बाद में देख लेते, ये टाइप की मानसिकता इनकी अकाउंट्स के बारे में होती है। और मनी मैनेजमेंट में भी पैसा कमाने में ये उंगली आपको कभी डिस्टर्ब नहीं करती, पर जो पैसा कमाया रहता उसका मैनेज करने में ये उंगली हमेशा आपको डिस्टर्ब करेगी। उस लेवल का आप मनी मैनेजमेंट नहीं कर पाते जो एक लंबी उंगली वाला कर पाता है। इनका बुध पर्वत देखे तो यहाँ से दबा हुआ है। उसके पहले प्लस पॉइंट बता दूं, ये काफ़ी अच्छी रेखाएँ चल रही है, ये भी व्यक्ति को व्यापार कुशल बनाती है। यहाँ से जब बुध पर्वत दबा होता है तो व्यक्ति अपनी मन की बात कभी किसके सामने नहीं कर पाता।
चाहे परिवार में बैठा हो, चाहे बिजनेस मीटिंग में बैठा हो। मीटिंग पूरी होने के बाद इनको एहसास होता है कि मुझे ये बात बोलनी चाहिए थी, ये बात रह गई। इस तरह की मानसिकता इनकी रहती है। मैं इसका उपाय दूंगा इनको। और यहाँ पर जब उभार रहता है तो व्यक्ति को नाम के प्रति, पैसे से ज़्यादा नाम के प्रति इच्छा शक्ति ज़्यादा रहती है। और यहाँ पर एक रिलेशनशिप लाइन काफ़ी स्ट्रांग बनी है, तो हो सकता है इनका पत्नी के साथ बहुत अच्छे संबंध हो। जो मैं साइन के बारे में डिस्कस कर रहा था वो ये साइन है, ये यहाँ से बनी और ये एक शुक्र वलय बना और साथ में यहाँ पर लगकर स्टार है इनको, ये शुक्र वलय को लगकर ही स्टार है। ये ऐसे लोग जैसे ही जन्म लेते वैसे ही इनका परिवार अति संपन्न होता है और यही साइन इनको संपन्नता भी देती है, यानी दोनों चीजें साथ में चलती है और ह्यूज लेवल की मनी ये लोग कमाते हैं। ये किसी के साथ पार्टनरशिप करेंगे तो वो व्यक्ति भी करोड़पति बन जाता है। ये इस तरह की साइन का मतलब है। ये बहुत रेयर साइन है, बहुत कम हाथों में आपको मिलेगी, पर ये बहुत पैसा कमा के देती है। ये साइन व्यक्ति बहुत ज़्यादा सफल होता है, यानी सक्सेसफुल होता है। और जब स्टार आ जाता है यहाँ पर तो ये भी इसके गुणों को बढ़ा देता है। ये अगर केवल किसी के पार्टनरशिप में फाइव परसेंट भी शेयर रख दे तो वो कंपनी जो डूब रही होगी वो प्रॉफिट में आ जाएगी। इतनी ताकत इस साइन में है। ये अगर स्त्रियों के हाथ में होती है तो मैं सलाह देता हूं कि आप जब शादी करो तो आपके बिजनेस के अंदर, पिता के बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप रखना और पैरों पर जो सिंदूर आता है लाल कलर का, जो माताजी को चढ़ाया जाता है, उससे पैर की छाप लेकर तिजोरी में रखना वाइट कपड़े पर। ये दो सलाह देता हूं। ये जिसके साथ भी हाथ मिलाते वो व्यक्ति संपन्न बन जाता है। ये इतना जादू है। अगर तीन भाई है इनके और दो भाई इनसे संबंध नहीं रखेंगे तो वो गरीब हो जाएंगे, और जो भाई इनसे संबंध रखेगा वो अमीर बनेगा। ये इस तरह की साइन है, ये इतनी पावरफुल साइन है। वो ये लेकर जन्म लिए, बहुत बेटर साइन है। और इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर एक अच्छा सा त्रिकोण भी बना हुआ है। ये भी सूर्य पर्वत पर त्रिकोण यानी एक्स्ट्रा धन और मन की सारी इच्छाएं पूरी करता है। यहाँ मुझे एक स्क्वायर भी दिख रहा है। अगर ये रियल में स्क्वायर कंप्लीट होगा तो व्यक्ति का मल्टी सिटी काम होता है, फैला हुआ कामकाज।
तो सारे पॉजिटिव साइन इनके सूर्य पर्वत पर है और एक मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी इनके हाथ पर बनी हुई है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। यहाँ पर एक विद्या रेखा बनी हुई है, वो भी काफ़ी बड़ी है। तो व्यक्ति बेसिक ज्ञान बहुत ज़्यादा रहता है व्यक्ति के पास और लोग इनको बचपन से ही पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे पूछ पूछ कर काम करने की वालों की संख्या बढ़ती जाएगी। शनि पर्वत पर भी देखे तो काफ़ी फ्लैट है, तो ये प्लस पॉइंट है। हाँ, थोड़ा सा उभार यहाँ ज़्यादा है, हो सकता है सुबह उठने में थोड़ी सी तकलीफ होती हो इनको, पर ये कोई बहुत ज़्यादा माइनस पॉइंट नहीं है। और कंटिन्यू फेट लाइन चल रही है, कंटिन्यू, और बहुत सारी फेट लाइन है, तो मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके पास बुढ़ापे तक रहेंगे। अब चलते हैं इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत को देखे तो बहुत बड़ा इलाका नहीं मिला हुआ है गुरु पर्वत को, तो हो सकता है पारिवारिक झंझटों से इनको सामना करना पड़े या परिवार से दूर रहना पड़े। उसके अलावा कोई ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम इस गुरु पर्वत में नहीं दिख रही है। और यहाँ पर देखें तो एक बहुत सारी हॉरिजॉन्टल लाइनें चल रही है, बहुत सारी। इस तरह की जब लाइनें चलती है तो व्यक्ति एक मार्ग से पैसा नहीं कमाता, कई मार्गों से पैसा उसके जीवन में आता है, यानी मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके पास बनते हैं। और कंटिन्यू लाइनें चल रही है, ये भी व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस दिलाती है। और इन लाइनों के बीच में स्क्वायर तो है ही है। जब ये स्क्वायर बनते हैं तो व्यक्ति 32 साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी या घर खरीदता है और 36 साल पर अथॉरिटी पोजीशन पर आता है और बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता है। इनका अंदरूनी मंगल बहुत ज़्यादा सशक्त नहीं है और बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं है। हाँ, उंगली दबाने से दबता होगा तो बात अलग है, बाकी इतना कमज़ोर मुझे तो नहीं दिख रहा। और यहाँ पर देखे तो एक बहुत सारी लाइनें चल रही है। ये जब इतनी सारी लाइनें चलती है व्यक्ति के पाम पर तो ये चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा चिंतित स्वभाव वाला होता है। बहुत बार परिस्थितियाँ इनको चिंतित करती है और बहुत बार ये लोग चिंतित स्वभाव के हो जाते हैं। ये एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है इनमें। और ये लाइनें जब ज़्यादा बढ़ जाए तो व्यक्ति डिप्रेशन का भी शिकार बनता है। मेरी इनसे सलाह है, आप मेडिटेशन शुरू कर दीजिए, नहीं तो भविष्य में आपको डॉक्टर से दवाई लेनी पड़ेगी डिप्रेशन की।
और भोलेनाथ के मंदिर पर डेली जल चढ़ाइए, ये बेस्ट इलाज है। अब चलते हैं इनके बाहरी मंगल की ओर। बाहरी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति को हिम्मत देता है संकट के समय और व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। प्लस ये मंगल व्यक्ति को जो सामने वाले से मिलते तब एनर्जी के साथ ये लोग मिलते और सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। और यहाँ पर देखें तो ये दो लाइनें चल रही है, तो कभी ना कभी कोर्ट के और पुलिस स्टेशन के दर्शन इनको जीवन में करने पड़ेंगे। यहाँ पर देखें तो चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है। इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति का विदेश से संबंध लाता ही है और कभी ना कभी इनका जीवन में विदेश से संबंध होगा, क्योंकि ये स्क्वायर जिस तरह का बड़ा है तो कभी ना कभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इनका कामकाज हो सकता है, क्योंकि इतना बड़ा स्क्वायर व्यक्ति को बहुत फैला हुआ कामकाज देता है। और यहाँ पर देखें इनकी जीवन रेखा से भी बहुत सारी रेखाएँ इस तरह से नीचे चल रही है। ये सारी यात्रा रेखाएँ और ज़्यादातर व्यक्ति विदेश में यात्राएँ करता है। हाँ, इस पाम में एक माइनस पॉइंट है, इतना अच्छा होकर भी पाम इनका मनी ट्रायंगल नहीं है, क्योंकि ये जात मेहनत जिंदाबाद वाले लोग होते हैं, इनके हाथ पर मनी ट्रायंगल नहीं बना हुआ है, पर एक बहुत बड़ा ग्रेटर ट्रायंगल बना हुआ है। तो ये लोग बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति अपने जीवन में जमा कर लेते, अच्छी खासी। अब चलते हैं शुक्र पर्वत की ओर। शुक्र पर्वत को देखें तो थोड़ी सी बारीक रेखा मुझे ज़्यादा दिखती है। ये बारीक रेखा, ये तो लग्जरी देती है लाइन, ये दो रेखा है तो, पर ये जो बारीक रेखा है ये व्यक्ति के जीवन में बाधाएं लाती है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो, आगे बढ़ने नहीं मिलता, और ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होता है। इसका उपाय इनको मैं दूंगा, हंड्रेड परसेंट व्यक्ति को फायदा होता है उस उपाय से। और यहाँ पर देखें तो मुझे शुक्र पर्वत पर ये जो ब्लू कलर दिखता है, ये जो ब्लू कलर दिखता है, ये कोई ना कोई पुरुष से रिलेटेड, प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड कोई ना कोई रोग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब इस पार्ट पर इस तरह की रेखाएं दिखती है, यानी नसों में ब्लू कलर दिखता है या ग्रीन कलर दिखता है। तो मेरी इनसे सलाह है, एक बार डॉक्टर की सलाह आप ले लीजिए।
अब चलते हैं इनके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ये सीधी चल रही है और यहाँ पर फ्लड लाइन भी बनी हुई है। तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, कोई ना कोई खुशी के पल ढूंढता है और खुश रहने की कोशिश करता है। और जब आपकी हार्ट लाइन इस तरह की हो, इतनी बड़ी हो, तो आप बहुत ज़्यादा आदर्शवादी होते हो। और कभी-कभी ये आदर्शवाद व्यक्ति को सपोर्ट भी करता है और ज़्यादातर समय ये आदर्शवाद व्यक्ति को नुकसान देता है। ये अपनी सिस्टम में जरा भी सा भी बदलाव आए तो व्यक्ति सहन नहीं कर पाता, इनको गुस्सा आ जाता है। सिस्टम से जरा सा भी 19-20 हुआ तो व्यक्ति को गुस्सा आ जाता है। दूसरी चीज़ होती है एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत ज़्यादा होता है, तो परिवार के जो लोग होते हैं वो ऐसी हार्ट लाइन वालों से परेशान होते क्योंकि इनकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा होती है। और परिवार किसी का भी हो वो पेड एम्प्लॉयड नहीं है, तो उनको गुस्सा आता है क्योंकि एक्सपेक्टेशन लेवल ज़्यादा होती है। पर कमर्शियल लेवल पर ये लोग ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं क्योंकि हाथ के नीचे जो काम करने वाले लोग होते हैं उनसे ये ज़्यादा काम ले पाते और ज़्यादा काम ले पाते तो ज़्यादा सफल होते, यानी सक्सेसफुल होते। तो ये दोनों प्लस माइनस साथ चलते, पर ये जीवन में बार-बार इनको मायूस करती है ये लाइन। इतनी बड़ी लाइन जब होती है तो बार-बार मायूसी मिलती है व्यक्ति को, क्योंकि इनकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होती। दो चार लोगों में बहुत ज़्यादा एनर्जी लगा देते और वो लोग इनकी एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर पाते। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो दो तरह की माइंड लाइन है इनकी। एक तो अंदरूनी मंगल से ही शुरू हो रही है और सीधी चलकर चंद्र पर्वत पर जा रही है। जब अंदरूनी मंगल से शुरू होती है तो व्यक्ति प्लान बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लान व्यक्ति के माइंड में होते या कागजों पे रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और चंद्र पर्वत पर झुक रही है तो व्यक्ति इमेजिनेशन पावर काफ़ी बढ़ जाता है और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे ये धार्मिक भी होंगे और घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बोल बोल करते हैं, ये एक बड़ा माइनस पॉइंट होता है। और इनकी एक डबल माइंड लाइन है और ये लगभग उम्र, मुझे हाथ थोड़ा सा क्रॉस मिला, मैंने बहुत कोशिश की इनसे अच्छी तरह से फ़ोटो मंगाने की, पर इन्होंने भी अच्छी खासी कोशिश की, पर कहीं ना कहीं सीधा हाथ नहीं आ पाया। तो एग्जैक्ट उम्र तो मैं इस माइंड लाइन का नहीं निकाल पा रहा हूँ, पर एक अंदाजित 42 के आसपास मैं एक एज्यूम कर रहा हूँ कि यहाँ से ये डबल लाइन इनकी शुरू हो रही है और यहाँ से इनके जीवन में कई गुना ज़्यादा विकास होना चालू हो जाएगा, कई गुना ज़्यादा। हाँ, ये सीधा हाथ आता तो मैं एग्जैक्ट उम्र इनको बता पाता कि कौन से उम्र के आसपास से आपका डबल माइंड लाइन शुरू हो रहा है और ये कई गुना ज़्यादा विकास इस पीरियड से होगा। और इस तरह की डबल माइंड लाइन जब किसी के हाथ में होती है तो व्यक्ति जिस पीरियड से डबल होती है वहाँ से एक्सट्रीम लेवल का विकास चालू होता है। प्लस ये लोग एक एक साथ बहुत सारे काम करने के आदी होते हैं, बहुत ब्रिलियंट माइंड होते हैं। इनका जो दाया हाथ काम करता है वो बाएं हाथ को पता नहीं चलता, बायां हाथ काम करता है वो दाएं हाथ को पता नहीं चलता। इतने शार्प होते ये लोग। तो ये काफ़ी माइंडेड लोग होते, विलक्षण बुद्धि होती है इनमें, जब जिसके डबल माइंड लाइन होती है। तो इनके पास भी है ये माइंड लाइन, तो ये अच्छा पार्ट है इनके जीवन का। और ये माइंड लाइन तो बुध पर्वत की ओर ऊपर की ओर देख रही है, तो व्यापार कुशल व्यक्तित्व भी शो होता है इनका। अब इनकी जीवन रेखा, जीवन रेखा पर देखें तो बहुत सारे कट मिल रहे। एक लगभग उम्र 28 के आसपास इनको कट लगा हुआ है, एक 32 के आसपास, एक 35 के आसपास, एक 37 के आसपास, एक 44 के आसपास, और यही कट लाइन 45 तक चल रही है, एक 49 के आसपास और एक 58 के आसपास और 59 के आसपास या 60 के आसपास। ये राहु रेखा इनके जीवन को डिस्टर्ब करती है। अच्छी खासी गाड़ी चलती रहती है, चलती रहती है, और कोई ऐसी घटना हो जाती है जो इनको अच्छा खासा आर्थिक नुकसान भी देती है, प्लस व्यक्ति को निराशा भाव भी आता है जब राहु रेखा काटती है। तो ये बार-बार इनके जीवन में इस तरह का रोल होता होगा। और एक राहु रेखा लगभग इनके उम्र के 20 साल के आसपास भी इधर काटी हुई है। तो इस पीरियड में भी कोई ना कोई इनके जीवन में घटना घटी होगी। और जब इस तरह से घटती है, थोड़ा सा क्रॉस में काटती है, तो हो सकता है कोई शारीरिक, कोई हाथ पैर टूटना या इस तरह का भी कोई ऑपरेशन या उस तरह की भी चीज़ें व्यक्ति के जीवन में होती है। तो ये राहु रेखा इनको बार-बार जीवन को डिस्टर्ब करेगी, बार-बार। ये अच्छा खासा पैसा कमाएंगे, वापस कोई ब्रेक लगी, पैसा कमाएंगे, ब्रेक लगेगी, पैसा कमाएंगे, ब्रेक लगेगी। ये बेचैनी करने वाले, पैसा तो कमाने ही वाले, क्योंकि ये जो साइन बनी है यहाँ पर, ये इनको पैसा तो ह्यूज लेवल का देगी, पर साथ में स्पीड ब्रेकर भी ईश्वर ने इनको दिया हुआ है। पर ओवरऑल अगर जीवन का ये निचोड़ निकालेंगे तो अच्छा खासा धन इन्होंने जमा कर लिया होगा बुढ़ापे तक।
अब इनकी फेट लाइन को देखें तो एक फेट लाइन यहाँ से शुरू हुई और इस तरह से चलकर सीधी चल रही है। एक फेट लाइन ये भी है और ये चल रही है। तो कभी ना कभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर से भी इनको कमाने के मौके मिलने ही वाले इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम हो गई और इनकी हृदय रेखा से एक रेखा इधर जा रही है तो ये गुस्से वाला स्वभाव भी दिखाती है व्यक्ति का। और इसी फेट लाइन पर देखें तो एक लगभग 24-25 के आसपास इनको कट लगा है, एक बत्तीस के आसपास, एक छत्तीस के आसपास, एक सैंतीस के आसपास, और ये बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट इनके जीवन में होगा 42 43 के आसपास। और इस तरह से इनके जीवन की गाड़ी आगे बढ़ रही है। हाँ, इतना सा पीरियड हो सकता है बयालीस तक थोड़ा सा मज़ा नहीं आए इनको जीमा ज़िंदगी में कमाने में, पर इसके बाद ये ह्यूज लेवल की अर्निंग शुरू होगी, जो ये माइंड लाइन भी, डबल माइंड लाइन भी यही शो कर रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो राहु रेखा के वार को छोड़े तो ये सफल सक्सेसफुल व्यक्तित्व रहेंगे। अभी भी सफलता अच्छी खासी हासिल की होगी क्योंकि इतनी अच्छी साइन इनके हाथ में है, पर राहु रेखा इनके बीच में रोड़ा डालती है। तो आशा करता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।